नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं उदर प्रताप सिंग एंड यो वोचें इंग्लिज भाय उदर से यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल बच्छों और इसमें मैं फिर आपके बीच में हूँ बड़ा ही इंपॉर्टेंट लेक्षर लेके छोटे-छोटे वीडि रहे हैं तो अगर आपसे कहा जाए डाई का मतलब क्या होता है लेकिन ग्रामर में देखा गया है कई बार प्रैपूजिशन बहुत हो जाती है कि यह बहुत पर जाता में बच्छों बतादो थर्टी, ट्वेंटी फाइफ से थर्टी पोरसेंट अकेले प्रैपोजिशन की इंपॉर्टेंस होती ही पूरे एक्जाम में यह error के रूप में आता है, यह filler के रूप में आता है, यह sentence improvement के रूप में आ जाता है, कई बार देखा गया है प्रैपोजिशन ड किसी बीमारी से मरता है किसी डिजीज से उसकी डेस हो जाती है डाई के साथ जब आफ लगा होता है तो देखा जाता है कोई परसन किसी बीमारी या किसी डिजीज की वज़े से मर गया है आई देखते हैं इसके साथ सिस्क्रापॉरशन क्या आता है यह इंपोर्टेंस है जानने की तो डाई आफ का मतलब क्या आपको समझ में आया कि जब व्यक्ति कोई किसी बीमारी से मर जाता है उसकी बीमारी से डेथ हो जाती है ऐसे देखिए डाई फ्रॉम अगर डाई के साथ फ्रॉम लग रहा है तो क्या हो रहा है लिखाए सामने सम जब डाई तो यह प्रॉम आपको ध्यान से देखिए इंजुरी कोई बीमारी तो नहीं होती है यह तो रीजन है जो current की death हुई है, current died from an injury in his head, उसके head में injury हो गई थी, इस विए इसकी death हुई है, तो diet के साथ क्या लगा है, from लगा है, यह importance होती प्रैपोजिशन की, यानि कि जब कोई किसी बिमारी से मरता है, किसी बिजीश से मरता है, उसको पता होता है मरने वाला है, cancer है, malaria है, उसको पता ह उसको क्या बिमारी है, तो diet के साथ off लगता है, बट जब आप diet के साथ from लगाते हो, तो इसका मतलब है किसी कारण से some cause, ठीक है, तो देखे, दो sentence भी मैंने, example के लिए test के लिए दिये हैं, आप लोग के लिए देखे, आप लोग के लिए देखे, कौन लोग किसे बच्चे स अब road accident कोई बिमारी तो नहीं है, road accident तो किसी का भी हो सकता है, आयदे newspaper में आप पढ़ते रहते हैं, कि road accident में इतने लोग की death हो गई, अब जितने भी लोगो road पे चल रहे तो उनको पता था नहीं, उनकी death हो जाएगी, तो जब किसी कारण से, तो road accident क्या है, यहाँ पे बिमारी है, तो जो आप किसी बिमारी से या disease से जब आपकी death होती है, तो off use होता है, John died यहाँ क्या हो जाएगा, from, जो जाएगा पटे, from, तो John died from a road accident, छोटा का वीडियो होता लेकिन बहुत जादा इसमें जानकाय रही थी, और अभी से नहीं, कई सालों से देखा जा रहा देख लीजे, आप लोग, फिर से मैं repeat कराय दे रहा हूँ, die off का मतलब क्या हुआ, जब कोई किसी disease या बिमारी से किसी death हो जाती है, बिमारी, he died of malaria, after a few days of illness, उसकी malaria से death हो गई थी, कोई दिनों पात बिमारी के, die from, और from, die के साथ जब from लगता है, देखे, preposition कितने important होते है कितनी importance होती है, ये word के साथ लग के उसकी पूरी-पूरी meaning ही बदल देते हैं, वैसे तो die का मतलब केवल मरना है, लेकिन off और from देखे, कितना बड़ा अंतर आ गया, अगर आप कोई ची नहीं पता है, तो number 100% आपके cut जाएंगे, कितनी भी अच्छी English क्यों न हो, तो competition भी अ some cause या किसी कारण से जब किसी गिटस होती है, तो क्या होता है, die from, current died from an injury in his head, अब died from an injury, injury क्या है, एक cause है, एक कारण है, तो मैंने दो example भी नीचे रिखाया थे, दोनों exam में आये हुए, Mohan died of cancer, of cancer क्योंकि cancer एक बिमारी है, और John died from a road accident, road accident क्या है, एक कारण है, तो कम बिमारी die off, और cause किसी कारण से जब किसी किटस होती है, तो die from, और अगर सरल सब्दों में कहना चाहें, जो मेरा अपना experience है, जब आपको पता होता है, आपकी चीज से मरने वाले हो, तो die के साथ off लगता है, ठीक है, भाई बिमारी cancer है, malaria है, ठीक है, कुछ भी हो जाए, ठीक कराऊंगा, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, जल्दी से शेयर करदें इसको, थांक्यू, थांक्यू, थांक्यू वाचिन इस वीडियो,